हेलो विद्यालंकार के बच्चों, मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ ट्वेल्थ क्लास का एक new topic that is solution. आइए हम जानते हैं सॉल्यूशन क्या होता है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले हम स्टडी करते हैं chemistry की। और chemistry क्या है कि स्टडी ऑफ मैटर है। <clears throat> Chemistry है स्टडी ऑफ मैटर। मैटर को फिर आपने क्लासीफाई किया था, मैटर को क्लासीफाई किया था प्योर सब्सटेंस में, और इसके साथ साथ आपने इसको क्लासीफाई किया था मिक्सचर्स में। याद आ रहा बच्चों आपको पहला चैप्टर है ना, some basic concept of chemistry, उसका है कि सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन पढ़ने से पहले आपको ये चीज़ का जानना ज़रूरी है कि chemistry is the study of matter. तो मैटर को किस किस फॉर्म में स्टडी करते हैं आप, तो एक प्योर फॉर्म में स्टडी करते हैं और एक in the form of mixture, इसके फॉर्म में स्टडी करते हैं। अब हमारा ज़्यादातर फोकस इसी पर होगा, मिक्सचर्स पर। ये मिक्सचर्स क्या होते हैं, तो ये मिक्सचर के दो टाइप होते हैं। एक होता है होमोजीनियस मिक्सचर, एक होता है होमोजीनियस मिक्सचर और दूसरा होता है बच्चों हेटेरोजीनियस मिक्सचर। एक होगा होमोजीनियस और दूसरा होगा हेटेरोजीनियस। ये होमोजीनियस का मीनिंग होता है सेम फेस, ये होता है सेम फेस, और हेटेरोजीनियस का मीनिंग होता है different face. Different face, face मतलब बच्चों अपना ये चेहरा नहीं, फेस ये मीडियम, ठीक है। जैसे कि आपके पास में एक ग्लास है, आपने एक ग्लास में जो है तो पानी रखा, इस पानी में आपने एक लेमन को स्क्वेच कर दिया, लेमन जूस बना दिया आपने, तो वो कैसा होता है, ऐसा पूरा फैल जाता है। आप उसको सेपरेट कर सकते हैं या फिर उसके बाद में नहीं कर सकते, उसी को बोला जाता है होमोजीनियस मिक्सचर। एक और है, जैसे आपने क्या किया कि ऑयल में, पेट्रोल में आप ऑयल डालते हैं ना, पेट्रोल प्लस ऑयल, तो ऐसा ही कर दिया, तो ये दोनों को आप मिक्स कर दिए तो फिर आप उसको सेपरेट कर सकते हैं क्या, नहीं। ऐसे मिक्सचर्स को बोलते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। और फिर अगर आपने जो है तो, आ, वाटर प्लस मड डाल दिए, या फिर आपने जो है तो, आ, वाटर में एक सिक्का डाल दिए, तो आप उनको अलग कर सकते हैं, तो आप उसको क्या कहेंगे, हेट्रोजीनियस मिक्सचर। जो अलग-अलग दिखाई दे, जो दिखाई दे अलग-अलग दिखाई देंगे उनको हेट्रोजीनियस मिक्सचर, और जो सेम दिखाई दे उसको homogeneous mixture. In homogeneous mixture constituent particles of mixture are mixed uniformly, वो यूनिफॉर्मली मिक्स हो जाते हैं, हर जगह बराबर से फैल जाते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। आइए अब मैं आपको सॉल्यूशन की डेफिनेशन समझाता हूं। सॉल्यूशन क्या होता है, सॉल्यूशन देखिए, सॉल्यूशन होता है होमोजीनियस Mixture, homogeneous mixture of two or more than two, two or more than two components. ये दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट का होमोजीनियस मिक्सचर होता है, जो कि कैसे होते हैं, मिक्स्ड। और एक और वर्ड यूज किया जाता है इसके लिए, dispersed, dispersed on molecular scale, dispersed, dispersed on molecular scale. यानी जब दो या दो से ज्यादा लोग मिल जाएंगे और वो ऐसे मॉलिक्यूलर लेवल पर फैल जाएंगे। डिस्पर्स्ड होना यानी फैल जाना। जैसे स्कूल में अपनी असेंबली होती थी, फिर बोलते now disturb disperse to your classes, ऐसा होता था ना, मतलब क्या फैल जाइए। तो वैसे ही इसमें मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, पूरे एक दूसरे में फैल जाते हैं, उसको बोलेंगे हम homogeneous mixture of two or more component, that is known as solution. तो बच्चों मेरे साथ बोलिए, सॉल्यूशन क्या है? Solution is a homogeneous mixture of two or more than two component dispersed at molecular scale. आप इसको क्या बोलेंगे बच्चों? सॉल्यूशन बोलेंगे। ठीक है, आइए next, depending on number of component, ये दो या दो से ज्यादा कितने होंगे, क्या कहेंगे उनको, वो चीज जानेंगे। तो depending on number of components, next आपको बताएंगे हम classification of solution, classification of solution. तो ये क्लासिफिकेशन करते हैं, जैसे आपको स्कूल में अलग-अलग स्टैंडर्ड में क्लासीफाई करते थे बेस्ड ऑन your standard है ना। सारे स्कूल के स्टूडेंट पूरे एक जगह बैठते क्या? नहीं, उनके स्टैंडर्ड के हिसाब से वो अलग-अलग बैठते हैं। तो वैसे ही सारे सॉल्यूशन एक जैसे हो सकते हैं क्या? नहीं, depending on number of component ये अलग-अलग हो सकते हैं। तो यहाँ पर है depending on, depending on number of components, number of components they are classified as, depending on number of component they are classified as, पहला है बाइनरी सॉल्यूशन, दूसरा है बच्चों टर्नरी सॉल्यूशन, और है बच्चों क्वाटरनरी सॉल्यूशन।
अब बच्चों depending on number of component they are classified as binary, ternary, quaternary और ऐसे बहुत सारे हो गए, so on and so forth. अपने को उतने ज़्यादा डिटेल में जाना नहीं है, सिर्फ इतना ही समझना है। तो बच्चों यहाँ पर देखिए कि ये जो दिखाई दे रहा है आपको binary, the word binary means, binary means two, दो है, तो इसका मीनिंग ये हुआ कि ये जो सोल्यूशन है ये दो कंपोनेंट से मिलके बना है। कितने कंपोनेंट से मिलके बना है बच्चों? टू कंपोनेंट्स, इसमें दो कंपोनेंट हो गए, ठीक है। चलो फिर इसका बताओ ternary, the word ternary, ternary, tertiary, सुने आ रहा है ऐसा कुछ तो भी? टर्नरी, टर्नरी मतलब कितने बच्चों? थ्री। तो यहां पर इसमें टर्नरी सॉल्यूशन में थ्री कंपोनेंट्स होंगे, थ्री कंपोनेंट्स। अब है बच्चों कौन सा? क्वाटरनरी। तो आप गेस कर सकते हैं क्वाटरनरी में कितने कंपोनेंट्स होंगे? क्वाटरनरी में होंगे फोर कंपोनेंट्स, फोर कंपोनेंट्स होंगे, ठीक है बच्चों। तो ये हो गया आपका classification of solution as binary, binary solution, ternary solution और क्वाटरनरी सॉल्यूशन। आइए इनके एग्जाम्पल्स देखते हैं। इनका एग्जाम्पल देखिए बच्चों, बाइनरी सॉल्यूशन का एग्जाम्पल देखेंगे। तो बाइनरी सॉल्यूशन का एग्जाम्पल है, आप घर में सॉल्ट को वाटर में मिक्स कर दीजिए, तो इसमें आ गए ना दो कंपोनेंट का सॉल्यूशन। घर में शुगर है, शुगर को वाटर में मिक्स कर देंगे तो तब भी दो कंपोनेंट का सॉल्यूशन होगा। गर्मी के दिन चल रहे हैं, आप नींबू शरबत पिएंगे, नींबू को किस में निचोड़ देंगे? पानी में, द लेमोनेड है ना, तो लेमोनेड भी किसका एग्जाम्पल है? बाइनरी सॉल्यूशन का। आइए यहाँ पर लेम, यहाँ पर आप इसमें क्या करेंगे? Lemon juice, lemon juice plus water, it is also the example of binary solution. Now the next term, ternary solution. Ternary solution क्या होते हैं? देखो बच्चों, टर्नरी सॉल्यूशन क्या होते हैं? टर्नरी सॉल्यूशन में होता है आप मिला दो सॉल्ट, सॉल्ट में मिला दो शुगर, शुगर दोनों को मिला दो किसमें? वाटर में, तो ये हो जाएगा आपका टर्नरी सॉल्यूशन। आइए बच्चों क्वाटरनरी गेस कर सकते हैं कि आप क्वाटरनरी में क्या क्या आएगा। इसमें आएगा salt plus sugar plus lemon juice, lemon juice plus water, तो ये क्या बन जाएगा बच्चों? टर्नरी सॉल्यूशन। समझ में आया आपके? ये बाइनरी सॉल्यूशन, टर्नरी सॉल्यूशन और क्वाटरनरी सॉल्यूशन। तो ये था बच्चों सॉल्यूशन के बारे में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे बने रहिए, ये पूरा चैप्टर हम यहाँ पर अपलोड करेंगे और यही चैप्टर हमारे यहाँ ऑनलाइन हमारे ऐप पर चल रहा है। आप हमारा ऐप जल्द से जल्द ज्वाइन करिए। Till then keep watching Vidyalankar. Thank you.